हम अपने अंदर और हमारे बारे में विरोधाभास देखते हैं, क्योंकि हम विरोधाभास में हैं, हमारे अंदर और इसलिए हमारे बाहर शांति की कमी है। हमारे अंदर इनकार और दावे की एक निरंतर स्थिति है, हम क्या बनना चाहते हैं और हम क्या हैं। विरोधाभास की स्थिति संघर्ष पैदा करती है और यह संघर्ष शांति नहीं लाता है, जो एक सरल, स्पष्ट तथ्य है। इस आंतरिक विरोधाभास को किसी प्रकार के दार्शनिक द्वैतवाद में अनुवादित नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि यह एक बहुत ही आसान पलायन है। यह कहकर कि विरोधाभास द्वैतवाद की एक स्थिति है, हमें लगता है कि हमने इसे हल कर लिया है, जो स्पष्ट रूप से एकमात्र परंपरा है, वास्तविकता से बचने का एक अंशदायी पलायन है। अब संघर्ष से, विरोधाभास से हमारा क्या मतलब है? मेरे अंदर विरोधाभास क्यों है? मैं जो हूँ उससे अलग कुछ होने के लिए यह निरंतर संघर्ष। मैं यह हूँ और मैं ऐसा बनना चाहता हूँ। हमारे भीतर यह विरोधाभास एक तथ्य है, आध्यात्मिक द्वैतवाद नहीं। तत्वमीमांसा का यह समझने में कोई महत्व नहीं है कि क्या है। हम द्वैतवाद पर चर्चा कर सकते हैं, यह क्या है, यदि यह मौजूद है। और इसी तरह, लेकिन इसका क्या मूल्य है अगर हम नहीं जानते कि हमारे अंदर विरोधाभास है, इच्छाओं का विरोध करना, हितों का विरोध करना, पीछा करना। मैं अच्छा बनना चाहता हूँ और मैं नहीं बन पा रहा हूँ। इस विरोधाभास को, हमारे भीतर के इस विरोध को समझा जाना चाहिए क्योंकि यह संघर्ष पैदा करता है और संघर्ष में संघर्ष में हम व्यक्तिगत रूप से नहीं बना सकते। आइए हम स्पष्ट करें कि हम किस स्थिति में हैं। विरोधाभास है, इसलिए संघर्ष होना चाहिए और संघर्ष विनाश है, बर्बादी है। उस स्थिति में हम विरोध, संघर्ष, अधिक कड़वाहट और दुख के अलावा कुछ भी पैदा नहीं कर सकते। यदि हम इसे पूरी तरह से समझ सकते हैं और इसलिए विरोधाभास से मुक्त हो सकते हैं, तो आंतरिक शांति हो सकती है, जो एक दूसरे की समझ लाएगी। समस्या यह है, यह देखते हुए कि संघर्ष विनाशकारी, व्यर्थ है, ऐसा क्यों है कि हम में से प्रत्येक में विरोधाभास है? इसे समझने के लिए हमें थोड़ा आगे जाना होगा। इच्छाओं का विरोध करने की भावना क्यों है? मुझे नहीं पता कि क्या हम अपने आप में इसके बारे में जानते हैं।
यह विरोधाभास चाहने और न चाहने की यह भावना, किसी चीज़ को याद रखना और कुछ नया खोजने के लिए उसे भूलने की कोशिश करना। बस इसे देखो। यह बहुत सरल और बहुत सामान्य है। यह असाधारण बात नहीं है। तथ्य यह है कि इसमें विरोधाभास है। फिर यह विरोधाभास क्यों पैदा होता है? विरोधाभास से हमारा क्या मतलब है? क्या इसका अर्थ एक अनित्य राज्य नहीं है, जिसका विरोध एक अन्य अस्थायी राज्य द्वारा किया जा रहा है? मुझे लगता है कि मेरे पास एक स्थायी इच्छा है। मैं अपने आप में एक स्थायी इच्छा रखता हूँ और एक और इच्छा उत्पन्न होती है जो इसका खंडन करती है। यह विरोधाभास संघर्ष लाता है, जो बर्बादी है। कहने का अर्थ यह है कि एक इच्छा को दूसरी इच्छा से लगातार नकारा जाता है, एक खोज दूसरी खोज पर विजय प्राप्त करती है। अब क्या स्थायी इच्छा जैसी कोई चीज़ है? निश्चित रूप से सभी इच्छाएँ अस्थायी हैं, आध्यात्मिक रूप से नहीं, बल्कि वास्तव में। मुझे नौकरी चाहिए। यही कारण है कि मैं एक निश्चित नौकरी को खुशी के साधन के रूप में देखता हूँ, और जब मुझे यह मिलता है तो मैं असंतुष्ट होता हूँ। मैं प्रबंधक बनना चाहता हूँ, फिर मालिक, और इसी तरह, न केवल इस दुनिया में, बल्कि तथाकथित आध्यात्मिक दुनिया में शिक्षक प्रिंसिपल बनना, पुजारी बिशप बनना, छात्र मालिक बनना। एक के बाद एक राज्यों में लगातार पहुँचना विरोधाभास लाता है है ना? इसलिए क्यों न जीवन को एक स्थायी इच्छा के रूप में नहीं बल्कि हमेशा एक दूसरे के विरोध में क्षणभंगुर इच्छाओं की एक श्रृंखला के रूप में देखा जाए। इसलिए मन को विरोधाभास की स्थिति में होने की आवश्यकता नहीं है। यदि मैं जीवन को स्थायी इच्छा के रूप में नहीं बल्कि अस्थायी इच्छाओं की एक श्रृंखला के रूप में मानता हूँ जो लगातार बदल रहे हैं, तो कोई विरोधाभास नहीं है। विरोधाभास केवल तभी उत्पन्न होता है जब मन में इच्छा का एक निश्चित बिंदु होता है। यह तब होता है जब मन सभी इच्छाओं को गतिशील, क्षणिक नहीं मानता है, लेकिन एक इच्छा को पकड़ लेता है और उसे एक स्थायित्व में बदल देता है। केवल तभी जब अन्य इच्छाएँ उत्पन्न होती हैं तो विरोधाभास होता है। लेकिन सभी इच्छाएँ निरंतर आंदोलन में हैं, इच्छा का कोई निर्धारण नहीं है।
इच्छा में कोई निश्चित बिंदु नहीं है, लेकिन मन एक निश्चित बिंदु स्थापित करता है क्योंकि यह सब कुछ पहुँचने, प्राप्त करने के साधन के रूप में मानता है, और जब तक कोई आ रहा है, तब तक विरोधाभास, संघर्ष होना चाहिए। आप आना चाहते हैं, आप सफल होना चाहते हैं, आप एक परम भगवान या सत्य को खोजना चाहते हैं, जो आपकी स्थायी संतुष्टि होगी। इसलिए तुम सत्य की खोज नहीं कर रहे हो, तुम परमेश्वर की खोज नहीं कर रहे हो। तुम स्थायी संतुष्टि की तलाश कर रहे हो, और उस संतुष्टि को तुम एक विचार, परमेश्वर, सत्य जैसे सम्मानजनक लगने वाले शब्द के साथ लपेटते हो, लेकिन वास्तव में हम सभी संतुष्टि की तलाश कर रहे हैं, और हम उस संतुष्टि उस संतुष्टि को उच्चतम बिंदु पर रखते हैं, इसे भगवान कहते हैं, और सबसे निचला बिंदु पेय है। जब तक मन संतुष्टि की तलाश कर रहा है, तब तक भगवान और पेय के बीच बहुत अंतर नहीं है। सामाजिक रूप से पेय खराब हो सकता है, लेकिन लाभ के लिए संतुष्टि की आंतरिक इच्छा और भी हानिकारक है है ना? यदि तुम वास्तव में सत्य को खोजना चाहते हो तो तुम्हें न केवल मौखिक स्तर पर बल्कि पूरी तरह से अत्यंत ईमानदार होना चाहिए, आपको असाधारण रूप से स्पष्ट होना चाहिए, और यदि आप तथ्यों का सामना करने के लिए तैयार नहीं हैं, तो आप स्पष्ट नहीं हो सकते हैं। अब हम में से हर एक में विरोधाभास क्या लाता है? निश्चित रूप से यह कुछ बनने की इच्छा है, है ना? हम सभी कुछ बनना चाहते हैं दुनिया में सफल होने के लिए और आंतरिक रूप से एक परिणाम प्राप्त करने के लिए। जब तक हम समय के संदर्भ में, उपलब्धि के संदर्भ में, स्थिति के संदर्भ में सोचते हैं, तब तक विरोधाभास होना चाहिए। आखिरकार मन समय की उपज है। विचार कल पर आधारित है, अतीत पर, और जब तक विचार समय के क्षेत्र के भीतर काम कर रहा है, भविष्य के संदर्भ में सोच रहा है, बनने, प्राप्त करने प्राप्त करने के बारे में सोच रहा है, विरोधाभास होना चाहिए, क्योंकि तब हम वास्तव में वही सामना करने में असमर्थ हैं जो वास्तव में है। केवल यह समझने में समझने में, विकल्पहीन रूप से जागरूक होने में कि क्या है, उस विघटनकारी कारक से मुक्ति की संभावना है जो विरोधाभास है। इसलिए यह आवश्यक है, क्या यह नहीं है? हमारी सोच की पूरी प्रक्रिया को समझने के लिए, क्योंकि यह वहाँ है कि हम विरोधाभास पाते हैं।
विचार स्वयं एक विरोधाभास बन गया है क्योंकि हमने स्वयं की कुल प्रक्रिया को नहीं समझा है, और यह समझ केवल तभी संभव है जब हम अपने विचारों के बारे में पूरी तरह से जागरूक हों, न कि उनके विचार पर काम करने वाले पर्यवेक्षक के रूप में, बल्कि अभिन्न रूप से और बिना किसी विकल्प के, जो बेहद कठिन है। केवल तभी उस विरोधाभास का विघटन होता है जो इतना हानिकारक है, इतना दर्दनाक है। जब तक हम एक मनोवैज्ञानिक परिणाम प्राप्त करने की कोशिश कर रहे हैं, जब तक हम आंतरिक सुरक्षा चाहते हैं, तब तक हमारे जीवन में विरोधाभास होना चाहिए। मुझे नहीं लगता कि हम में से अधिकांश इस विरोधाभास से अवगत हैं, या यदि हम हैं तो हम इसका वास्तविक महत्व नहीं देखते हैं। इसके विपरीत विरोधाभास हमें जीने के लिए एक प्रेरणा देता है, घर्षण का तत्व हमें महसूस कराता है कि हम जीवित हैं। प्रयास, विरोधाभास का संघर्ष हमें जीवन शक्ति की भावना देता है। यही कारण है कि हम युद्धों से प्यार करते हैं।